सीधा रुख करते हैं राजनीतिक मेहमानों से चर्चा शुरू करें उससे पहले मेरे सहयोगी Rajeev Ranjan बने और हमेशा उनसे एक संक्षेप में टिप्पणी लेते हैं। राजीव, आपसे, क्योंकि विपक्षी एकजुटता को लेकर पिछले नौ महीने से शोर मचा हुआ है, क्या ये बारह जून की तारीख अहम माने कि ये देश की राजनीति को नई दिशा की तरफ ले जाएगा? जो एकजुटता को लेकर मिशन पे निकले हैं nitish kumar, या फिर कांग्रेस को लेकर अभी थोड़ा सस्पेंस बना हुआ है, अखिलेश सस्पेंस बना के रखे हुए हैं, टीआरएस वहां पे सस्पेंस बना के रखे हुए हैं, कुछ तस्वीर साफ होगी बारह जून को, क्योंकि आप जनता में भी जाते हैं और राजनीतिक पार्टियों की टो भी लेते हैं, किस तरह से देख रहे हैं इस तारीख को, इस बैठक को?
देखिए रवि, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्रित्व काल के नौ साल पूरे हो चुके हैं और अब दसवें साल में प्रवेश हो चुका है। तो निश्चित तौर पर 2024 के चुनावी मोड में विपक्ष भी है और सत्ता पक्ष भी है। आप 12 जून की बात कर रहे हैं जब विपक्ष की बैठक होगी और एकजुटता की बात होगी। अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल के बाद, अभी तक तो संसद और सारी काम, सारा काम चल रहा था, अब इकतीस मई से लगातार प्रधानमंत्री 2024 के मोड में खुद ही आने वाले हैं और उनकी पहली रैली राजस्थान में हो रही है और जून महीने में आ, हर हफ्ते एक रैली संभावित है, जबकि वो एक राजनीतिक रैली होगी। पश्चिमी Uttar Pradesh में भी दूसरी रैली होने की बात है। 21 जून को योगा दिवस है, जिसको बहुत बड़े स्तर पर मनाए जाने की बात है। 23 जून को श्यामा प्रसाद मुखर्जी की डेथ एनिवर्सरी है, जिसमें 10 लाख भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं से प्रधानमंत्री रूबरू होंगे। 25 जून 1975 को इमरजेंसी लागू हुई थी और इस बार 25 जून रविवार को पड़ रहा है, तो मन की बात में प्रधानमंत्री अपनी बात रखेंगे। उस दिन इमरजेंसी लागू हुई थी। तो ये पूरा कार्यक्रम भारतीय जनता पार्टी ने जून महीने का बना रखा है और बहुत ही एग्रेसिव मोड मोड और मूड में भारतीय जनता पार्टी आएगी। सवाल ये उठता है, जब हम विपक्षी एकता की बात करते हैं तो वो कुछ राज्यों तक की बात है। देखिए, दक्षिण में न तमिलनाडु में, न आंध्र प्रदेश में, न केरल में, न कर्नाटक में ये तय करना है कि विपक्षी एकता क्या है, वहाँ सब वहाँ पोजीशन क्लियर है। दूसरी बात, उड़ीसा में भी आपको पता है सारा पेंच जो है वो विपक्षी एकता के नाम पर Uttar Pradesh, बंगाल और दिल्ली पंजाब में आ, फंसा आप कह सकते हैं, जबकि mamta बनर्जी, अखिलेश यादव और अरविंद केजरीवाल को यह तय करना है कि कांग्रेस पार्टी के उसके रिश्ते उससे कैसे रहेंगे और 2024 में किस अंडरस्टैंडिंग पर वो चुनाव लड़ेंगे। जो बड़े राज्य हैं, महाराष्ट्र अगर है और महाराष्ट्र विकास अघाड़ी अभी तक जिस तरह खड़ा है, अगर वो रहा और बिहार में कहीं कोई कहने की बात नहीं है, तो जो राज्य आप देख रहे हैं, Uttar Pradesh और बंगाल और दिल्ली पंजाब को हटा दें तो बाकी राज्यों की स्थिति क्लियर है। ज़्यादातर राज्यों में कांग्रेस पार्टी और बीजेपी में मुकाबला होना है, लेकिन ये जो एक सौ 40-45 सीटें हैं जिस पर अभी अरविंद केजरीवाल को ये फैसला करना है और कांग्रेस को भी फैसला करना है, अखिलेश यादव को फैसला करना है और mamta बनर्जी को फैसला करना है कि ये रिश्ते 2024 में उनके बीच कैसे रहेंगे। और ये सारी कवायद जो हो रही है इन्हीं तीन नेताओं और कांग्रेस के बीच के बीच का रास्ता निकालने के लिए मेरी समझ से हो रही है।